अस्सलाम वालेकुम my dear students. तो फिर बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास थर्ड इंग्लिश और आज हम पढ़ेंगे ग्रामर, जो कि होगा हमारा पेज नंबर 93 पे। और ग्रामर में आज हम पढ़ेंगे किसके बारे में? Preposition के बारे में, ठीक है। तो फिर Preposition को पढ़ने से पहले यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दिए हुए हैं, हम उनको समझने की कोशिश करते हैं। We live in Tikri, हम कहाँ पे रहते हैं? टिकरी में रहते हैं। The girl was sitting on a rock, लड़की कहाँ पे बैठी हुई है? एक पत्थर पे बैठी हुई है, ठीक है। तो फिर ये जो इन और ये जो ऑन है, यानी कि जो ये सेंटेंस के बीच में जो ये बोल्ड करके हमें इन और ऑन दिखा रहा है, ये हमारा क्या है? Preposition है। अब चलो हम इसकी डिफिनेशन पढ़ते हैं। We use words like in, on, above and over to talk about where something is over where something happen, ठीक है। तो फिर ये Preposition क्या है? ये Preposition एक रिलेशनशिप दिखाता है। बेसिकली ये एक रिलेशनशिप दिखाता है कि कोई चीज़ कहाँ पे है, ठीक है, यानी कि वेयर समथिंग is, कोई चीज़ कहाँ पे है, वेयर समथिंग हैपन, और कोई चीज़ कब हो रहा है, ठीक है। तो फिर Preposition हमें एक रिलेशनशिप शो करते हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पे है और कौन सी चीज़ कब हुई थी। तो फिर ये जो इन, ऑन, अबव, ओवर है, ये हमारा क्या है? Preposition है। तो फिर यहाँ पे कुछ और एग्जांपल्स दिया हुआ है। The horse jump over the fence, ये जो हॉर्स है इसने छलांग मारी कहाँ से? फेंस से। तो फिर ये जो ओवर है यानी कि उसके ऊपर से, ओवर हमारा क्या है? फिर से Preposition है, ठीक है, यानी कि उसने हमें दिखाया कि हॉर्स ने कहाँ से छलांग मारा, फेंस से छलांग मारा, ठीक है। उसने एक रिलेशनशिप दिखाया किसका? फेंस का और हॉर्स का। The lamp hang above the table, ये जो लैम्प है वो हैंग कर रहा है कहाँ पे? टेबल के ऊपर। तो फिर ये जो अबव यानी कि इससे हमें पता चलता है कि ये जो लैम्प है ये कहाँ पे है, यानी कि अबव the table है, टेबल के ऊपर है। अब उसी तरह कुछ और हमारे पास है, जैसे कि हमें इन सेंटेंस को पढ़ना है और समझना है। We meet in the evening, हम कब मिलेंगे? शाम को मिलेंगे। Deepa is going to Delhi on Saturday, ये जो दीपा है वो सैटरडे के दिन कहाँ जा रही है? दिल्ली जा रही है। It is cold at night, रात को क्या होती है? ठंड होती है। The show starts at seven P M, ठीक है, यानी कि ये जो शो है वो कब स्टार्ट होगा? सात बजे। The classes are from eight A M to ten A M, ठीक है, क्लासेस कब से स्टार्ट होगी? सुबह के आठ बजे से दस बजे तक। The word in bold tell us when something happen, तो फिर ये जो बोल्ड में in, at, from, on, at लिखा हुआ है, इससे हमें ये पता चलता है कि कौन सी चीज़ कब होने जा रही है, ठीक है, यानी कि जैसे कि हम शाम को मिलने वाले हैं, तो फिर इससे हमें ये पता चला कि ये लोग शाम में मिलेंगे, इवनिंग को मिलेंगे। दीपा कब जाएगी दिल्ली? सैटरडे के दिन जाएगी, ठीक है। और, और रात को क्या होता है? ठंड होता है। शो कब बजे कब स्टार्ट होगा? रात को स्टार्ट होगा, ठीक है। तो फिर ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिससे हमें ये मालूम हो रहा है कि ये चीज़ें कब होने को है। अब जैसे अगर हम इस टेबल के थ्रू इसको समझने की कोशिश करें तो फिर यहाँ पे in, on, at, from to है, ठीक है। तो फिर इन हम किसके साथ इस्तेमाल करते हैं? जैसे कोई मंथ्स, महीना हो, सीज़न हो, ईयर हो, इनके साथ हम किसका इस्तेमाल करेंगे? इनका इस्तेमाल करेंगे। और सेकंड हम इनका इस्तेमाल करेंगे मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून के साथ, ठीक है। सुबह के टाइम और शाम के टाइम और दोपहर के टाइम, इनके साथ भी हम इनका इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब जैसे है ऑन, ऑन हम कब इस्तेमाल करेंगे? डे के टाइम, ठीक है, यानी कि दिन को हम क्या करेंगे? ऑन का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। डे, जैसे कोई भी डे है हमारे पास, संडे से लेकर सैटरडे तक हमारे पास कोई भी डे होता है, हम उसके साथ किसका इस्तेमाल करेंगे? ऑन का इस्तेमाल करेंगे। आप जैसे इस आ, इनके थ्रू इसको समझ सकते हो, जैसे इन हमने यहाँ पे इवनिंग के साथ इस्तेमाल किया, ठीक है, तो फिर यहाँ पे इनका इस्तेमाल हो रहा है इवनिंग के साथ। और ये ऑन डे, जैसे दीपा दिल्ली जा रही है कब? सैटरडे को। अब एट, सिर्फ अब हमने इन मॉर्निंग, इवनिंग, आफ्टरनून के साथ तो इस्तेमाल किया, लेकिन ये जो एट है वो किसके साथ इस्तेमाल होता है? नाइट के साथ, यानी कि रात के साथ हम किसका इस्तेमाल करेंगे? एट का इस्तेमाल करेंगे। अब यहाँ पे हम देख सकते हैं सात पी एम हमारा क्या होता है? रात होता है, ठीक है। तो फिर यहाँ पे किसका इस्तेमाल हुआ? एट का इस्तेमाल हुआ है, ना कि इनका इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। और हम एट किसके साथ इस्तेमाल करते हैं? Use to show an exact over a particular time, ठीक है। एक पर्टिकुलर टाइम को शो करने के लिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे? एट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। पर्टिकुलर टाइम हम यहाँ पे शो कर रहे हैं। और फॉर्म, ठीक है, to show the time when something start and finish. Show हम यानी कि ये जो फॉर्म है वो हम कब इस्तेमाल करेंगे? हम तब इस्तेमाल करेंगे फॉर्म और टू का, हम ये दिखाने के लिए कि कोई चीज़ कितने बजे स्टार्ट हो रहा है और कब ख़त्म होगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे क्लासेस स्टार्ट हो रही है सुबह के आठ बजे से दस बजे तक, या फिर कोई प्रोग्राम होगा वो स्टार्ट होगा दस बजे से लेकर चार बजे तक, ठीक है। तो फिर हम उसके साथ किसका इस्तेमाल करेंगे? फॉर्म टू का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि इनके साथ एग्जांपल्स दिया हुआ है, I visited Italy in July. July हमारा क्या है? मंथ है, ठीक है। तो फिर मैं विजिट कर रही हूँ इटली, कब? जुलाई, यानी कि मंथ में, ठीक है। फ्लावर ब्लॉम इन स्प्रिंग, ये हमारा क्या है? सीज़न का एग्जांपल है। फूल कब खिलते हैं? स्प्रिंग में खिलते हैं, ईयर के साथ। I was born in two thousand nine, मैं कब पैदा हुआ था? दो हज़ार नौ में।
ठीक है, ये दिखाया। अब ये मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून का तो हमने यहाँ पे दिखाया। अब यहाँ पे फिर से भी I like play in the evening, मुझे शाम को खेलना पसंद है। इनका हमने किसके साथ इस्तेमाल किया? इवनिंग के साथ इस्तेमाल किया। अब डे के साथ, I don't go to school on Saturday, मैं सैटरडे के दिन स्कूल नहीं जा रही हूँ। ठीक है, तो फिर हमने यहाँ पे डे का इस्तेमाल किया, यानी कि ये सैटरडे हमारा क्या है, एक डे है। Night, leave this light on at night. ठीक है, ये इस लाइट को हम कब छोड़ेंगे? रात को छोड़ेंगे। अब the assembly starts at साढ़े आठ ए एम। ठीक है, हमारे स्कूल की असेंबली कब स्टार्ट होती है? एट थर्टी ए एम पे। और हमने यहाँ पे भी बोला था कि एट हम किसके साथ पर्टिकुलर किसी टाइम को शो करने के लिए, ठीक है, यानी कि she reach home at tea time, वो कब पहुँची घर? जब हम चाय पी रहे थे। The museum is open from nine thirty A M to six P M. Museum सुबह के नौ बजे से लेकर शाम के छः बजे तक खुली रहती है। तो फिर ये था हमारा कुछ एग्जांपल्स जिसमें हमने Preposition की in, on, at, from, to का हम कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। कल हम इसके एक्सरसाइज करेंगे। आज के लिए खुदा हाफिज़।